सच घटे या बढ़े तो सच न रहे कृष्ण बिहारी नूर की इनी पंक्तियों का जिक राज E.D. के हाथों गिरफतार सांसज संजे सिंग ने आदालत में किया जिने पांच दिन की E.D. की रिमांड पे भीज दिया गया आरोप शराब घोटाले का है विपक्ष का आरोप चुनाव नसदीक देख E.D. CBI. IT के जरिये विरोधी नेताओं को दबाने का है चापे मारी रुकी नहीं है आज भी E.D. और आयकर विभागने कई राज्यों में चापे मारे है तब सवाल पूछा जा रहा है कि क्या जैसे जैसे चुनाव नसदीक आएंगे ब्रश्टाचार के आरोपों की जाच करती एजेंसियों की कारवाई पर सवाल उठाती सियासत भी बढ़ेगी क्या जाच और सियासी आच में आगे और लड़ाई है यूपिये राज के मुकाबले एंडिये राज के आठ साल में एडी की 27 गुना ज्यादा चापे मारी यूपिये राज के मुकाबले एंडिये राज में नेताओं के खिलाफ चार गुना ज्यादा एडी के मामले UPA राज में दो पूर्व मुख्यमंत्री जाच के घेरे में आये NDA राज में ED की जाच के रडार में एक मुख्यमंत्री, 14 पूर्व मुख्यमंत्री आते है UPA राज में तीन मंत्रियों की जाच ED करती है NDA राज में 19 मंत्री को जाच के दायरे में ED लाती है UPA राज में 3 सांसद तो NDA राज में 24 सांसद UPA राज में एक भी विधायक, पूर्व विधायक और पूर्व सांसद ED की जाज के दायरे में नहीं आया लेकिन NDA राज में ED की जाज का घेरा 21 विधायक, 11 पूर्व विधायक और 7 पूर्व सांसद तक कस जाता सरसट साल पहले आर्थिक अफराद रोकने के लिए बनी जाच एजेंसी एडी यानी प्रवरतनी देशाले जो छापे मारी में घोटाले वाजों का पैसा पकड़ती है तो उनी नोटों से एडी लिख कर करप्शन के खिलाफ अपने एक्शन की दस तक देश को दे देती है उसके चापे का एक कंकड रष्टा चार के आरोप वाले तालाब में गिरते ही राजनीतिक बयानवाजियों की लहरे बहुत तेज उफान मारने लगती है आरोप लगने लगता है कि एडी सिर्फ विपक्ष के नेताओं को ही टार्गेट कर रही है जैसे अभी गिरफतारी के बाद अदालत में पेश होने जाते वक्त संजे सिंग अपनी गिरफतारी को चुनाओं से पहले बीजेपी का हार के डर वाली हताशा वताते हैं शराब घोटाले के आरोप में सिसोधिया के जेल जाने के बाद अपने नमबर दो संजे सिंग की गिरफतारी के बाद उनके घर केजरिवाल पहुंचे बहार आयत तो पूछने लगे चवन्नी मिली नहीं गिरफतारी पर गिरफतारी हो रही है शराब घोटाले के उपर इन्होंने हजार से जादा एक हजार से जादा रेड मार चुके है पता नहीं कितने लोगों को गिरफतार कर चुके कहते हैं 100 करोड रुपे का शराब घोटाला लेकिन इनको इतनी रेड मारने के बाद भी 54 भी नहीं मिली इन दोगों को शराब घोटाले में ही गिरफतार हुए मनीश सिसोधिया 221 दिन से जेल में है इनकी जवाना त्याजका पर अब 12 अक्टूबर को सुनवाई है इसी घोटाले के आरूप में फकले गए संजय सिंग को भी दिल्ली की अदालत ने 10 अक्टूबर तक E.D. की रिमाण में भेजा सिसोधिया और संजय दोनों के केस में सुनवाई के दौरान अदालतों की दो टिप पड़ी एहम रही सिसोधिया की जमानत पर सुनवाई करते सुप्रीम कोट में जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस SVA भट्टी की बेंच ने कहा आपकी दलील तो एक अनुवान है जबकि ये सब कुछ सबूतों पर आधारिक होना चाहिए वरना अदालत में जे रह होने पर ये केस दो मिनिट में गिर जाएगा संजे सिंग को E.D. रिमान में भेजने से पहले अदालत ने E.D. से पूछा जब संजे सिंग के खिलाफ वक्ता सबूत थे फिर गिरफतारी में इतना वक्त क्यों लगा आप पैसों के जिस लेंदेन की बात कर रहे हैं वो काफी पुराना है फिर गिरफतारी में इतनी देरी क्यों E.D. ने जवाब में कहा कि आरोपी से सरकारी गवाव ने दिने शरोणा ने बताया है उसने दो करोन रुपर संजे सिंग के घर दिया था बुधवार की रेड में कुछ डिजिटल सबूत मिले उन सब का सामना संजे सिंग से कराना है इसी लिए रिमान चाहिए आगे की जानकारी कोर्ट रूम में मौझूद रहे आज तक समवाददाता संजे शर्मा और शराब घोटाले में E.D. के हर एक्शन को शुरुआत से आपके लिए कबर करते आ रहे समवाददाता मौनीश पांडे से सुनगे संजे सिंग की तरफ से ये कहा गया कि ये फिलहाल ये सारी चीज़ें बिलकुल नाटक हैं ये जांच के नाम पर चीज़ें समय खराब किया जा रहा है क्योंकि अगर दिने शरोडा तो इनके पास एक साल करीब से है तो अचानक क्या हुआ कि दिने शरोडा की याददाश तेक्जन से अचानक जगी आठ महीने वो बिलकुल खामोश रहा और इदर उदर की बातें बताता रहा लेकिन जब बात आई तो उन्होंने अभी ही क्यों दिने शरोडा ने संजे सिंग का नाम लिया है दिने शरोडा की तरब से कहा गया कि वो नाम इसलिए लिया गया है क्योंकि पहले वो संजे सिंग बहुत प्रभावशाली व्यक्ति हैं लहाजा उन से डर की वज़े से नाम नहीं लिए गए क्योंकि जब चीजें और सारी चीजें पुखता हो जाएंगी तब संजय सिंग के बारे में बताये जाएगा क्योंकि सबूत उनके पास पहले से संजय सिंग के परती थे उनके CDR यानि की call data record को चेक किया गया और पाया गया कि उन तारीखों में जिसमें दावा किया गया था उन तारीखों में वो शक्स संजय सिंग के घर पर मौझूद था और वही पर पैसे पहुचाए गया था यानि कि अगर साफ शब्दों में बोलें तो ED का ये दावा है कि money ट्रेल इस मामले में establish कर लिया गया है इस बात की पुष्टी उन्होंने कर ली है कि संजय सिंग को पैसा मिला था लगबग 2 करोड रूपे अब एक तरफ धश्टा चार है घोटाला है जांच है गिरफतारी है और रिमांड दूसरी तरफ फिपक्ष का सवाल है सियासत है प्रदर्शन है और चुनाव के डर से ED के दुरुपयोग का आरोप है और ऐसा किसी एक गिरफतारी या जांच के बाद नहीं होता हर बार जैस नहीं किसी नेता के खिलाफ जांच शुरू होती है यही सब कुछ दोहराया जाता है पूनिश पांडे के साथ संजय शर्मा दिल्ली आज तक संजय सिंग के मामले के बाद जो कुछ अभी नेता कह रहे हैं वो पहली बाद नहीं है ऐसा हर गिरफतारी हर पूछता हर जांच के बाद सामने आता है सबसे ज्यादा विपक्ष के निशाने पर जांच एजंसी ED रहती है इस पूरे मामले में दोनों पक्षों को एक साथ कर के देखें तो विपक्ष के नेता आरूप लगाते हैं कि ED सरकार के इशारे पर सिर्फ नेताओं को टागेट करती है ED की तरफ से कुछ दिनों पहले ही बताया गया कि 2005 से जनवरी 2023 तक ED ने मानी लॉंडरिंग आक्ट में 5906 केस दर्ज किये हैं तो इसमें केबल 2.98 प्रतिशत मामलों में ही ED ने छापा मारा है जिनमें से 3 प्रतिशत से कम केस में छापे मारी नेताओं के ठिकानों पर हुई है विपक्षा रूप लगाता है कि ED की जाच के बाद conviction रेट यानि दोश सिद्धी की दर बहुत कम है इसके जवाब में ED की तरफ से दावा होता है कि ट्रायल पूरा होने के बाद ही conviction हो सकता है ऐसमें 25 मामलों में ED की जाच के बाद ट्रायल पूरा हुआ और 24 मामले में दोश सिद्धी हुई है इसलिए ED का conviction rate 94 प्रतिशत है ऐसे ही आरूप प्रत्यारूप के बीच हर छापे को विपक्ष के नेता सियासत का छापा मार हो सकती है जिस तरह के सवाल सुप्रीम कोट अज पूछ रहा था फीलिंग आ रही थी कि गलती केस बना रखा ही लोगोंने हमारे उपर केजरिवाल गलत केस बताते हैं समर्थक प्रदर्शन करते हैं दिल्ली मुंबई पूरे चंडीगर लखनव घोपाल तक अथिल भारतिय के सियासत पीडी के एक्शन के खिलाफ होती है अब देख सकते हैं सक्टर 37 में इस सड़क को बैरिकेटिंग के जड़िये रोकने का प्रयास किया गया है लेकिन वहीं दूसरी तरफ आम आदवी पार्टी के करेकरता एक तरफ जहां पूतला फूंक रहे हैं वहीं पूरी जो और आजमाइस कर रहे हैं कि किसी तरह से इस बैरिकेटिंग को हटाया जाए इन कारेकरताओं को तितर वितर करने के लिए तेज पानी के वहचार का इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि वह आगे ना बढ़ने पाए क्यूंकि आम आदी पार्टे कारेकरताओं की संक्यतनी ज्या और साथी साथ दिल्ली पुलिस के बीच में नारे बाजी है और फिलाल यहां से आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा है आमादी पार्टी के समत्रकों को यह ने कि यहां पर शुरू हो चुका है जो लोग भी परदर्शन कर रहे हैं उनको हटाया जा रहा है अब आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को खदेर के कोशिस कर रहे हैं इस वक्त पुलिस जबरतस हंगा मादीन द्याल उपादय मार्ट पर देखी आम आदभी पार्टी के कारेकरताओं को खदेरा जा रहा है यह परमिलिटरी फोसें एससबी के जवानें ज़डब साफ रूप के आपको पास्तक के कैमरे पे दिखाई देगा जहां पे इस पर्ष ट्रूप से धक्टा मुखी दिल्ली पुलिस एसेसबी के जवान और सी आरपी के जवानों के भीज दिख रहा है जिस वक्त आम आदली पार्टी प्रदर्शन करके विरोध जताती है तब तक देश में नए छापे जाच एजिन्सियों की तरफ से शुरू हो जाते हैं इडी ने पश्चिम बंगाल सरकार में खाद्य और आपूर्ती मंत्री रतिन गोश और पूरू नगरपालिका डेक्ष के ठिकानों पर छापे मारी की ये छापे मारी नगरपालिका में भरतियों में गड़बडी को ले कर होती है तामिलनाडू में डीम के सांसत एस जगत रक्षकन के परिसरों पर आएका रिभाद तलाशी लेता है चालीज से ज्यादा जगहों पर छापे मारी हुई तेलंगाना में आएकर विभाग ने बियारस विधाय मगंती गोपिनाथ से जुले ठिकानों पर छापे मारी की गुरुवार शाम तक खबर आगई कि उत्तरप्रदेश के लखनव वारानसी और आजमगर से लेकर मुंबई तक समाजवादी पार्टी के नेताबू आजमी के ठिकानों पर छापे पढ़ने लगी सवाल पूछा जाने लगा छापों की रडार में और कौन-कौन आगे हैं सिर्फ ठाल के कुछ घोटालों के आरोप पर नज़र डालें तो क्या स्कूल भरती घोटाले के आरोप में आगे ममता बनर जी के भतीजे अब शेक बनर जी भी गिरफतार किये जा सकते हैं क्या रेलवे भरती के मदले जमीन घोटाले के आरोप में आगे के जस्वी यादव की भी गिरफतारी हो सकती हैं क्या शराब घोटाले के आरोप में ही अरविंद केजरिवाल तक भी गिरफतारी के आँच पहुँच सकती हैं अर्विन केजरिवाल से शराब घोटाले के आरोप में ही अप्रैल महीने में CBI पूछताच कर चुकी है केजरिवाल से पूछताच की जो वजह सामने आई थी उस पर गौर करिये जाच एजनसी का आरोप रहा कि शराब के बड़े कारोबारी और शराब घोटाले के आरोपी समीर महीन्दु के बयान केजरिवाल को पूछताच के लिए बुलाने की सबसे बड़ी वजह बने थे एजेंसी के मताबिक समीर महंदु ने बताया था कि केजरिवाल के साथ आम आदमी पार्टी के कम्यूनिकेशन हेड विजय नायर ने एक मीटिंग फिक्स करवाई थी किसी वजह से मीटिंग कैंसिल हो गई तो विजय नायर ने ही फेस टाइम पर वीडियो कॉल के जरिये अरविन केजरिवाल से बात करवाई वीडियो कॉल पर दावा है कि अर्विन केज्रिवाल ने कहा था कि वीजे नैर मेरा आदमी है, विश्वास कर सकते हो, इसके साथ डील कर लो अब संजय सिंग गरफतार हो चुके हैं केजरिवाल का स्तीफा बीजेपी माँग रही है और केजरिवाल संजय सिंग की गरफतारी को गैर कानूनी बताते हैं आज उस टीम के एक तीसरे अस्तमव भी गिरफतार हुए है जिनका राम है संजय सिंग और ये आच जो है न जो सतिंद्र जैन से चली मनी से सोधिया तकाई और आज संजय सिंग पर आई मेरा मन कहता है कि ये आच बहुत जल्दी अर्विन केजरिवाल के गिरेबान तर जाने वाली है